Hello everyone, very good morning to all of you. आज के दिन हम लोग 20 दिसंबर 2021 के करंट अफेयर डिस्कस करेंगे। इस वीडियो में हर एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए पूरा वीडियो अंत तक ध्यान से देखिएगा। पीडीएफ और टेलीग्राम दोनों का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, तो दोनों चीजें आप वहां से अवेल कर लीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। पहला क्वेश्चन है आज का, अभी हाल ही में ये कौन से मोटर स्पोर्ट राइडर हैं या आप बोल सकते हो मोटर स्पोर्ट रेसर हैं जिनको नाइटहुड से सम्मानित किया गया है। तो मैं आपको पहले भी बता चुका था कि कुछ टाइम पहले ही लुइस हैमिल्टन को नाइटहुड के लिए नॉमिनेट किया गया था। अभी हाल ही में इनको सम्मानित किया गया है नाइटहुड से, और जिसको नाइटहुड मिल जाता है तो इस सम्मान के बाद उसके नाम के आगे सर लग जाता है। तो अब से ये सर लुइस हैमिल्टन कहलाएंगे। ये बेसिकली सात बार फॉर्मूला वन चैंपियन है और इसके अलावा अभी तक इन्होंने अपने पूरे करियर में 104 ग्रैंड प्रिक्स टाइटल जीते हुए हैं। और लुइस हैमिल्टन बेसिकली ब्रिटेन से बिलोंग करते हैं और ये मर्सिडीज टीम के लिए खेलते हैं। अगला क्वेश्चन है, अभी हाल ही में ITTF hopes and challenge table tennis tournament 2021 का किसने जीत लिया है? यहाँ पर आईटीटीएफ का मतलब है इंटरनेशनल टेबल टेनिस फेडरेशन। तो आईटीटीएफ का चैलेंज टेबल टेनिस टूर्नामेंट 2021 का टाइटल जो आपको पिक्चर में दिखाई दे रही है, इनका नाम है हंसिनी माथन रंजन। क्या नाम है? हंसिनी माथन रंजन। इन्होंने जीत लिया है। और इन्होंने फाइनल में किसको हराया? इन्होंने जिस खिलाड़ी को हराया इनका नाम है हैंड जाजा। क्या नाम है? हैंड जाजा। ये बेसिकली सीरिया की खिलाड़ी हैं, इनको हराया है हंसिनी राजन ने। और हंसिनी राजन कौन से इवेंट में खेली हैं, तो ये चीज आपको ध्यान रखना है, ये अंडर ट्वेल्व की खिलाड़ी हैं। और इस बार का ये जो चैलेंज टेबल टेनिस टूर्नामेंट हुआ है ये कहां पर हुआ? तो ये हुआ है जॉर्डन की कैपिटल अमान में। अब अगर इंटरनेशनल टेबल टेनिस फेडरेशन की बात करें तो इसकी स्थापना करी गई थी 1926 में। इसका हेडक्वार्टर है लाउसेन और इसके प्रेसिडेंट हैं इस टाइम पे स्टीव डेंटन। क्या नाम है? स्टीव डेंटन। अगला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अभी हाल ही में गंगा एक्सप्रेसवे का जो शिलान्यास है ये उत्तर प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट से किया हुआ है? जैसे यमुना एक्सप्रेसवे बना हुआ है, वैसे ही भारत सरकार का इस वाले बजट में लॉन्च किया हुआ प्रोजेक्ट है गंगा एक्सप्रेसवे। तो गंगा एक्सप्रेसवे की अभी हाल ही में स्थापना कर दी गई है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा शाहजहांपुर से। तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। यहाँ पर जो स्टूडेंट्स ये क्वेश्चन पढ़ के नहीं जाएंगे वो कंफ्यूज हो सकते हैं, क्योंकि गंगा एक्सप्रेसवे जो है ये कहां से कहां तक कनेक्ट कर रहा है, ये आपको वेस्ट यूपी मेरठ से कनेक्ट कर रहा है ईस्ट यूपी प्रयागराज तक। और इसकी जो लंबाई होगी ये पाँच सौ चौरानवे किलोमीटर लंबा होगा एक्सप्रेसवे। अब देखो यहाँ पर ज्यादातर लोगों को ये लगेगा, जिन्होंने पढ़ा नहीं होगा क्वेश्चन, वो तुक्का लगाने की कोशिश करेंगे कि फाउंडेशन रखी गई है या तो मेरठ से या प्रयागराज से, लेकिन इन दोनों में से कहीं से भी नहीं रखी गई है, इसके बीच में शाहजहांपुर से रखी गई है, ठीक है। और शाहजहांपुर ये आपका लखनऊ बरेली वाले रूट में पड़ता है। एंड बाय द वे, जो इसकी स्थापना अभी हाल ही में करी गई है, इसकी एस्टिमेटेड कॉस्ट कितनी है, तो ध्यान रखिएगा इस पूरे हाईवे को या एक्सप्रेसवे को आप बोल सकते हो 36,230 करोड़ की लागत से बनाया जाएगा। कितना? 36,230 करोड़। अगला क्वेश्चन है, who has become the first Indian male to enter finals of badminton world federation world championship. अभी हाल ही में BWF की वर्ल्ड चैंपियनशिप में पहुंचने वाले पहले भारतीय मेल खिलाड़ी कौन बन गए हैं? तो पहले भारतीय पुरुष खिलाड़ी ये बन गए हैं जो आपको पिक्चर में दिखाई दे रहे हैं, ये हैं किदाम्बी श्रीकांत। इन्होंने सेमीफाइनल में लक्ष्य सेन को हराया, मतलब भारत के खिलाड़ी लक्ष्य सेन को ही हराकर ये फाइनल में पहुंचे हैं, लेकिन लक्ष्य सेन ने ब्रोंज अपना सिक्योर कर लिया है। अब जो फाइनल आज हो रहा है, अभी शाम के करीब छह बज रहे हैं और इस टाइम पर यह फाइनल खेला जा रहा है, तो अभी मैं आपको बता भी नहीं सकता कि कौन ये मैच जीतेगा, लेकिन ये मैच चल रहा है किदाम्बी श्रीकांत और जो दूसरे खिलाड़ी हैं उनका नाम है लो कीन येउ। क्या नाम है? लो कीन येउ। इन दोनों के बीच में फाइनल बेसिकली चल रहा है। तो कल के वीडियो में मैं आपको अपडेट कर दूंगा कि इस बार का BWF world champion किसने जीता है। फिलहाल आपको ध्यान रखना है किदाम्बी श्रीकांत पहले भारतीय हैं जो कि फाइनल तक पहुंच गए। एंड BWF की अगर बात करें तो इसकी स्थापना 1934 में करी गई थी। इसका हेडक्वार्टर है कुआलालंपुर और इसके प्रेसिडेंट हैं पाउल एरिक होयर लार्सन। अगला क्वेश्चन है, अभी हाल ही में हम सभी को पता है इस बार आईपीएल 2022 में 10 टीमें खेलने जा रही हैं, अभी तक 8 टीमें खेलती थी। तो इन 10 टीमों में से एक जो नई फ्रेंचाइजी टीम है लखनऊ की, इसके नए मेंटोर के रूप में किसको अपॉइंट किया गया है? तो लखनऊ फ्रेंचाइजी टीम के मेंटोर के रूप में गौतम गंभीर को अपॉइंट किया गया है। और लखनऊ टीम के कोच कौन रहेंगे? ये जिम्बाब्वे के पुराने खिलाड़ी रह चुके एंडी फ्लावर। एंडी फ्लावर को इनका कोच बनाया गया है। अब यहाँ पर आपको एक चीज और ध्यान रखनी है, अभी इस साल तक 8 टीमें खेल रही थी, लेकिन अब अगले साल से 2022 में 10 टीमें खेलेंगी। एक तो अहमदाबाद की टीम जुड़ गई है और दूसरी लखनऊ की टीम जुड़ गई है। ये दो टीमें अब से नए रूप में खेलेंगी। एंड बीसीसीआई के द्वारा इसको पहले ही अनाउंस कर दिया गया था। बीसीसीआई की बात करें तो इसकी स्थापना 1928 में करी गई है। बीसीसीआई का हेडक्वार्टर है मुंबई और इसके प्रेसिडेंट हैं सौरव गांगुली।
अगला क्वेश्चन है, अभी हाल ही में वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा भारत के अंदर बच्चों के लिए यूज करने के लिए इमरजेंसी यूज में कौन से वैक्सीन को अप्रूवल दे दिया गया है? तो डब्ल्यू एच ओ ने भारत के लिए बच्चों के लिए इमरजेंसी यूज पे यूज करने के लिए अप्रूवल दिया है कोवैक्स को। इस वैक्सीन का नाम क्या है? कोवैक्स। अब देखिए यहाँ पर आपको दो चीजें और ध्यान रखनी है। पहली तो ये कि कोवैक्स कौन सी कंपनी ने बनाई हुई है, तो कोवैक्स एक कंपनी है जिसका नाम है नोवावैक्स, इसके द्वारा बनाई गई है और नोवावैक्स एक अमेरिकी कंपनी है। तो कोवैक्स को अप्रूवल डब्ल्यू एच ओ ने दिया है कि अब इस वैक्सीन का यूज भारत सरकार भारत के अंदर बच्चों के लिए कर सकती है इमरजेंसी यूज में। लेकिन अभी जो को कोवोवैक्स है इसको भारत के डीजीसीआई ने अप्रूवल नहीं दिया है, तो अभी इसका अप्रूवल पेंडिंग है। जाहिर सी बात है डब्ल्यू एच ओ ने इसको ओके कर दिया है तो भारत में भी डीजीसीआई इसको अप्रूवल दे देगा, लेकिन ऐसे ही नहीं देगा, इन्हें डीजीसीआई के मानकों पर खरा उतरना पड़ेगा। एंड सेकेंड थिंग, या दूसरी आपको यहाँ पर यह चीज ध्यान रखनी है कि एक बार जैसे ही इसको अप्रूवल मिला तो भारत में ये वैक्सीन कौन बनाएगा? तो भारत में इसको सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया बनाएगा नोवावैक्स के लाइसेंस के अंतर्गत। और डब्ल्यू एच ओ की अगर बात करें तो इसकी स्थापना 1948 में करी गई है। इसका हेडक्वार्टर है जेनेवा एंड डब्ल्यू एच ओ के प्रेसिडेंट हैं टेड्रोस एडनैन। अगला क्वेश्चन है, अभी हाल ही में एनसीसी कैडेट्स के द्वारा जो कंपोज किया गया है एक गीत, इसका नाम है राष्ट्रीय एकता गीत, इसको लॉन्च किया गया किसके द्वारा? तो राष्ट्रीय एकता गीत को लॉन्च किया गया है डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह के द्वारा अभी हाल ही में। और एनसीसी की अगर बात करें तो इसको बोलते हैं नेशनल कैडेट कॉर्प्स और इसकी स्थापना करी गई थी 1948 में। नई दिल्ली इसका हेडक्वार्टर है और एनसीसी के इस टाइम पे प्रेसिडेंट हैं लेफ्टिनेंट जनरल गुरबीर पाल सिंह। क्या नाम है इनका? गुरबीर पाल सिंह। अगला क्वेश्चन है, ये कौन सा देश है जहां पर अभी हाल ही में एक तूफान आया जिसका नाम है राय? राय नाम का तूफान कौन से देश में अभी हाल ही में आया है? तो इस देश में काफी नुकसान हो गया है राय तूफान से। ये आया है फिलीपींस में। यहाँ पर काफी लोगों की मौत भी हो गई है, इसके अलावा हजारों घर उजड़ चुके हैं। अब दूसरी चीज यहाँ पर ध्यान रखिए, कुछ टाइम पहले अभी भारत में इसी साल दो बड़े साइक्लोन आए थे। एक आपका ईस्टर्न कोस्ट से आया और दूसरा वेस्टर्न कोस्ट से आया। जो वेस्टर्न कोस्ट से आया गोवा की तरफ से, या आप बोल सकते हो केरल की तरफ से, इसका नाम था, और जो ईस्टर्न कोस्ट से आया था इसका नाम था यास। ठीक है, तो जो टॉक्टे नाम था ये इसको म्यांमार के द्वारा दिया गया था और जो यास है ये ओमान के द्वारा दिया गया नाम था। तो ये तो हो गए भारत के दो साइक्लोन जो इंपॉर्टेंट है इस साल के, आपको ध्यान रखने हैं। और फिलहाल ये ध्यान रखिए, राय आया फिलीपींस में। फिलीपींस की कैपिटल है मनीला, सिंगापुर की कैपिटल सिंगापुर सिटी, मालदीव्स की माले और बारबाडोस की कैपिटल है ब्रिज टाउन, क्या बोलते हैं इसको? Bridge town. एंड फिलीपींस में इस टाइम पे राष्ट्रपति हैं रॉड्रिगो दुतेरे। क्या नाम है? रॉड्रिगो दुतेरे। एंड सिंगापुर में इस टाइम पे सरकार चल रही है हलीमा याकूब की, इनका नाम है हलीमा याकूब। मालदीव्स में इब्राहिम मोहम्मद सोली की सरकार है। और बारबाडोस में इस टाइम पे प्रधानमंत्री हैं मिया मोटली। क्या नाम है? मिया मोटली। अगला क्वेश्चन है, अभी हाल ही में यह कौन सी राज्य सरकार है जिसके द्वारा तमिल थाई वास्तु नाम का एक स्टेट सॉन्ग लॉन्च किया गया है? तो इसको तमिलनाडु की सरकार एम के स्टालिन के द्वारा लॉन्च किया गया है। और तमिलनाडु सरकार ने यह भी प्रावधान बना दिया है कि तमिलनाडु के अंदर चाहे कोई प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन हो, चाहे गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन हो, हर एक ऑर्गेनाइजेशन के फंक्शन में सबसे पहले ये गाना बजाया जाएगा, जो कि स्टेट सॉन्ग डिक्लेयर किया गया है, तमिल थाई वास्तु। अगला क्वेश्चन है, ये कौन सी राज्य सरकार है जिसके द्वारा अभी हाल ही में चाइल्ड लेबर को लेकर नए नियम जारी किए गए हैं? तो नए नियम जारी किए हैं तेलंगाना में चंद्रशेखर राव की सरकार ने। अब देखिए नया नियम क्या है, पुराने तो यही नियम है कि बच्चों से आप चौदह साल तक के बच्चों से आप श्रम नहीं करा सकते, मतलब काम नहीं करा सकते, लेबर नहीं करा सकते। इसके अलावा तेलंगाना सरकार ने नया नियम ये जारी किया है कि अगर बच्चों के स्कूल का टाइम है तो आप स्कूल के टाइम में उनसे घर पे भी कोई काम नहीं करा सकते, ठीक है। तो ये नया नियम जारी हो गया है। एंड केरल में पिनाराई विजयन की सरकार है, तमिलनाडु में एम के स्टालिन की सरकार है, कर्नाटक में बसवराज बोम्मई की सरकार है। अगला क्वेश्चन है, अभी हाल ही में ये दुनिया के चौथे ऐसे खिलाड़ी कौन बन गए हैं जिन्होंने सिर्फ एक वर्ष में, मतलब एक कैलेंडर ईयर में टेस्ट फॉर्मेट में 1600 रन जड़ दिए हैं? तो ये हैं इंग्लैंड के खिलाड़ी जो रूट। इनसे पहले पूरी दुनिया में मोहम्मद यूसुफ, विव रिचर्ड और विव रिचर्ड के बाद ग्राहम स्मिथ, ये तीन ऐसे खिलाड़ी हुए हैं जिन्होंने एक कैलेंडर ईयर में 1600 रन बनाए हैं टेस्ट मैच में। तो अब चौथे बन गए हैं जो रूट। अगला क्वेश्चन है, अभी हाल ही में किताब लॉन्च करी गई है, ये किताब बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से है, ध्यान रखिएगा। इस किताब का नाम है प्राइड प्रीजुडिस एंड पुंडिट्री। ये किताब किसके द्वारा लिखी गई है? तो एक किताब लिखी गई है शशि थरूर के द्वारा। आपको ये बताने की जरूरत नहीं है, मैं पहले भी कई बार बता चुका हूं कि ज्यादातर जो किताबें आपकी पूछी जाती हैं, SSC हो, रेलवे हो या फिर Bank हो, यूपीएससी हो, State PSC, कोई भी एग्जाम हो, वहां पर शशि थरूर की किताबें सबसे ज्यादा पूछी जाती हैं। इसके अलावा सलमान रुश्दी की किताबें बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं आपके लिए, और साथ में रस्किन बॉन्ड की किताबें इंपॉर्टेंट होती हैं, अरुंधति राय की किताबें, इन सब राइटर्स की किताबें सबसे ज्यादा पूछी जाती हैं, लेकिन उनमें भी सबसे ज्यादा शशि थरूर की किताबें पूछी जाती हैं। इसलिए नाम ध्यान रखिएगा, प्राइड प्रीजुडिस एंड पुंडिट्री।
ये किताब शशि थरूर के द्वारा अभी हाल ही में लिखी गई है और लॉन्च हो गई है। इस किताब की खास बात यह है कि इसमें फिक्शंस, नॉन फिक्शंस और साथ में पोइट्री का भी यूज किया गया है। इसके अलावा पिछले साल 2020 के आखिर में शशि थरूर के द्वारा एक किताब और लॉन्च करी गई थी, उसका नाम था द बैटल ऑफ बिलोंगिंग्स। क्या नाम था? The battle of belongings. इसको भी उन्होंने पिछले साल दिसंबर के महीने में ही लॉन्च किया था और इस साल दिसंबर के महीने में फिर से एक नई किताब। अगला क्वेश्चन है जो आपको पिक्चर में दिखाई दे रहा है, ये हिरण की एक नई प्रजाति है, इसका नाम है एल्बिनो। तो एल्बिनो नाम का यह जो हिरन है ये अभी हाल ही में कौन से नेशनल पार्क में देखा गया? इसको देखा गया आसाम के काजीरंगा नेशनल पार्क में। और इस हिरन की खास बात यह है कि आप देख सकते हो ये मखमल जैसे सफेद फर वाला हिरन है। तो और दूसरी चीज, इसकी जो गर्दन है ये नॉर्मल हिरन से थोड़ी सी ज्यादा मोटी है, ये इसकी खास बात है, ठीक है, थोड़ा सा ब्रॉड है इसका नेक। तो ये देखा गया अभी काजीरंगा नेशनल पार्क में। काजीरंगा नेशनल पार्क की स्थापना 1905 में करी गई थी। और एक चीज और ध्यान रखिएगा, इस साल आसाम में दो नए नेशनल पार्क बनाए गए हैं, तो टोटल सात नेशनल पार्क हो गए, पहले पांच थे। दो नए नेशनल पार्क जो हैं उनमें से एक है रायमोना नेशनल पार्क और दूसरा है देहिंग पटकाई नेशनल पार्क, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, अभी हाल ही में एक और किताब लॉन्च हुई है, इस किताब का नाम है rewinding of first 25 years of MeitY. यहाँ पर मेटी का मतलब क्या है? इसको बोलते हैं ministry of electronics and information technology. तो ये किताब किसके द्वारा लिखी गई है? ये किताब लिखी है एस एस ओबराय ने। अब सवाल उठता है एस एस ओबराय कौन है? ये बेसिकली एक ब्यूरोक्रेट है और ये सेक्रेटरी के रूप में कार्य कर चुके हैं ministry of information and technology में। तो इन्होंने अपने 25 साल का एक्सपीरियंस इस किताब में शेयर किया हुआ है कि ministry of electronics and information technology में इनके 25 साल कैसे रहे। अब ये तो बात हो गई कि इन्होंने लिखा है, इसको लॉन्च किसने किया है? तो ध्यान रखिएगा, इसको लॉन्च करने वाले व्यक्ति हैं अजय प्रकाश स्वाने। कौन है? अजय प्रकाश स्वाने। ये करंट टाइम पे मेटी के सेक्रेटरी हैं। अगला क्वेश्चन है, ये कौन सा Bank है जिसने अभी हाल ही में दुनिया भर के गरीब देशों की मदद करने के लिए तिरानवे बिलियन डॉलर की धनराशि लॉन्च करी है? तो ये Bank है वर्ल्ड Bank. वर्ल्ड Bank तिरानवे बिलियन डॉलर की धनराशि दे रहा है और ये धनराशि गरीब देशों में बांटी जाएगी ताकि ये गरीब देश अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर कर सके, एजुकेशन क्वालिटी को बेहतर कर सके, साथ में कुपोषण से बच्चों को बचा सके, इन सारी चीजों के चलते। इसी साल एक और ऑर्गेनाइजेशन है जिसने गरीब देशों को कोविड वैक्सीनेशन के लिए 50 बिलियन डॉलर की धनराशि आवंटित करी थी। तो 50 बिलियन डॉलर की धनराशि आवंटित करी थी आईएमएफ ने, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ने।
एंड एडीबी की अगर बात करें तो उन्नीस में इसकी स्थापना करी गई थी। न्यू डेवलपमेंट Bank की स्थापना 2014 में करी गई है। वर्ल्ड Bank 1944 एंड एआईआईबी की स्थापना 2016 में करी गई है। एशियन डेवलपमेंट Bank का हेडक्वार्टर है मनीला, न्यू डेवलपमेंट Bank का हेडक्वार्टर है संघाई, वर्ल्ड Bank का हेडक्वार्टर है वॉशिंगटन एंड एआईआईबी का हेडक्वार्टर है बीजिंग। सभी क्वेश्चन उम्मीद करता हूं आपको क्लियर हो गए होंगे। फर्दर कोई भी डाउट है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। कल जो शाम को क्लास नहीं हो पाई थी साइंस की, वो क्लास आज शाम को पाँच बजे होगी, इसलिए उस क्लास का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जाके रजिस्टर कर लीजिएगा खुद को। और क्लास को खोलने के लिए Unlock Code होगा Varun777, इसको लगा लीजिएगा। साथ में अगले महीने से मतलब जनवरी फर्स्ट वीक से मेरा फुल लेंथ बैच आ रहा है GS GK का अनअकैडमी प्लस में, आप उसके लिए अनअकैडमी प्लस सब्सक्राइब कर सकते हैं Varun777 कोड के साथ। Bye bye, take care, have a nice day. आपका दिन मंगलमय हो।